नमस्कार दोस्तो मैं हूं मैयूर और आपसब का बहुत स्फागत आपकी चेनल स्मार्ट इडिया मेうんだ STU kamu हूं वीडियो है बहुत ही अच्चा होने वाले आपको बहुत पसंद अने वाला क्योंकि आपका जो भी वीडियो है वह व debug आते होइं, Soul LED और यहको dovकंड और जबताम में तेकर सब्सकिंद सब्सक्तारी में किने चन्तरो बाएं मैं सब्सक्राइए फ़क है गश्रीन,ें और बितला में तरक्डनय, ज़ ग। एथे मत चाहिते हैं तो मैं आपको giveaway करने वाला हूं, कोई भी controller, तीनों में से, जो भी जितेगा हमारा follower, subscriber, ठीक है, उनको जो मांगेगा, वो controller मैं दे दूंगा, जो यहां पर मैं दिखा रहा हूं, दिखाने वाला हूं, ठीक है guys, तो वैसे लिए controller तो बहुत तरके होते हैं, तो दोस्तों, समय कर अगवात हम वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, चलिए सुरू करते हैं, तो दोस्तों, अभी आपको screen में सामने दीख रहे हैं, जो चार controller है, वोसी चार controller के भारे में, आज मैं बात कने वाला हूं, समझाने वाला के कौन सा controller, कहां use होता है, कौन से controller में कितने LED को control किया जा सक तो दोस्तों, यहां पर सबसे पहले हम लेते हैं, छोटे वाले controller को, ठीक है, तो यह जो controller है, वो एकदम budget price का controller है, इसकी price की बात करें कि यह जो price है, उसकी 70 रुपे है, ठीक है, 70 से 80 रुपे में आपको यह controller मिल जाएगा, और इसकी जो capacity है, LED को control करने की वो है, 100 bulb, वो 100 से जादा बल्ब को operate नहीं कर सकता है, लेकिन, budget price में आप कुछ decorations करना चाहते हो, घर में नर्मल, तो इसका योग उपियोग कर सकते हो, ठीक है, अभी हम आगे चलते हैं, तो यहां पर इस, इस controller पर आते है, इस controller का नाम है, SP108E, और यहां पर यह जो controller है, उसकी effect होती है, तकर आप color change करना चाहो, जो इस रंग के भी LED बनाना चाहो, बन सकती है, ठीक है, और उसकी price की बात करें, तो यह जो controller है, हजार के आसपस आपको आराम से मिल जाएगा, ठीक है, और control करने की capacity उसके कितने होती है, 2000 LED को आराम से यह control कर सकता है, और कोई भी LED को यह control कर सकता है, चा फिर यह जो controller है, वो Bluetooth से connect हो जाएगा, Bluetooth या फिर Wi-Fi दोनों से, मतलब यह जो controller है, वो Wi-Fi वाला है, तो Wi-Fi से control कर सकते है, अब ठीक है, अभी आगे बढ़ते है, तो same controller दिखता है, यह, यह जो controller अभी आपको same दिख रहा है, कि white debug वाला था, लेकिन यह पर आप नमबर देख सकते हो, SB107E, यह जो controller है, उसके उपर आपको अलग क्या दिख रहा है, तो यहाँ पे music का कोई systems दिया हुआ, जी हाँ दस्तों, यह भी mobile से control होता है, यह भी 2000 LED को control करता है, लेकिन उसमे एक प्लस पॉइंट है, कि यहाँ पे music पे operate हो सकती है, अपने LED लाइट, ठीक है, तो all तरह की LED लाइट कर सकता है, और यहाँ पे music पे operate होगी, तो जैसे भी आप song बजाओगे अपने PC में, या फिर phone में, या पिर direct line लाइन भी input कर सकते हैं, तो यह जो controller है, वो LED को अलग-अलग rhythm से बहुत यह अच्छी तरह से, आपको बहुत अच्छी पैटन है, और बहुत म अलग-अलग उसके रेट से, सभी साइट पर आप देख सकते हो, चकाप कर सकते हो, इन सभी controller के लिंच से, आपको मिल जाएगी तो आप छेक आउट कर सकते हो, और अमारा आकरी जो controller है, वो बहुत बढ़ा है, यह जो controller है, उसका नाम है T1000S, और यहाँ पे आपको दीख रह इसके खास बात यह है, यह programmable, आप जैसे डिजाइन चाहो ऐसी बना के उसको चला सकते हो, और दूसरे एक बात है कि उसमें फंट भी operate कर सकते हो, मतलब कि बड़ा सा जो मतलब आपने देखा होगा कहीं वीडियो यूटूब पर लाइवी देखा होगा बड़े-बड़े मं लिखे जाता है एनिमीज आते है और यही बैस प्लस बात है कि इसमें फंट आते हैं मतलब कुछ भी आप लिखना चाहो अपने सौल का नाम लिखना चाहो जोगा जो कोई भी और इनिमेशन करना चाहो तो इससो आप अर्राम से बैसे सकते हो तो दोस्तों इन्चार घ्रण लाइक जो बात है थी कुछ इंफ्रमेशन ती वह मैंने दे दिया है तो दोस्तों में उमेद करता हूँ कि यज वीडियो को पसंद आया होगा उगा और मैं पसंद बता रहा है तो है जब से वहाएकन लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब करने के बात बाद बेल का इकन है वो जरूर दबाना क्योंकि वो सब प्री होता है सब्सक्राइब बेल आइकन और बार बार मैं क्यूं बता रहा हूं कि जो बेल का इकन जब भी आप दबाओगे तो क्या होगा कि जब भी में ऐसा नहे कोई वीडियो डालोंगा तो नौट पेक्शन आपको सबस से पहले मिल जाएगे तो दोस्तों के वीडियो में था बाज इतना है अब हम मिलेगे ऐसे नए वीडियो के साथ अब तक लिए जैहिंड वांदे मात रहा हूं